Home loan लेने वाले लोगों के लिए एक बुरी खबर है. RBI ने एक ऐसा फैसला लिया है जिससे घर खरीदारों को अब अपनी जेब ज्यादा ढीली करनी पड़ेगी. दरअसल RBI ने repo rate में 0.35% बढ़ा दी है. अब इसकी वजह से जो बैंकों से आप Home Loan लेते हैं उस पर इसका बड़ा असर पड़ेगा. दरअसल RBI के इस फैसले से बैंक से मिलने वाले कर्ज पर आपको ज्यादा ब्याज देना होगा. अब घर, कार सहित सभी तरह के Home Loan की EMI बढ़ जाएगी. आपको बता दें कि बैंक कर्ज पर ब्याज दर तय करने के लिए इसी repo rate को बेंचमार्क के रूप में इस्तेमाल करते हैं और RBI के repo rate बढ़ाने से कर्ज पर ब्याज दर काफी बढ़ जाता है. Repo rate घटने से कर्ज पर लगने वाली ब्याज दर घट जाती है. अब सवाल उठता है कि आपकी EMI में कितना इजाफा होगा, तो आपको बता दें कि ये इस बात पर निर्भर करता है कि आपके कर्ज की अवधि कितनी बची हुई है. अगर ये टाइम पीरियड ज़्यादा है तो आपको ज़्यादा बढ़ी हुई EMI चुकानी पड़ेगी, क्योंकि इस साल मई के बाद से ब्याज दर में 2.25% का इजाफा हो चुका है. आपको बता दें कि इससे पहले repo rate 5.90% थी, जो अब बढ़कर 6.25% हो गई है.